नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक खास कमेंट का जवाब देने वाला हूं। मेरे पास एक कमेंट आ रहा है कि सर जब हम म्यूचुअल ट्रांसफर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जो हमारा दूसरा म्यूचुअल पार्टनर है उसका Photo और signature upload नहीं हो रहा है। तो गाइस आज इसका क्या सॉल्यूशन है मैं इस वीडियो में बताऊंगा। ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही है और इसका क्या सॉल्यूशन है ये आज इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना है और हाँ, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। मैं हूं ravi और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jorwal Tech पर। तो गाइस क्या हो रहा है कि मेरे पास एक कमेंट बहुत ज्यादा आ रहा है कि सर जब हम म्यूचुअल ट्रांसफर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जो हमारा म्यूचुअल पार्टनर है उसका Photo और सिग्नेचर हम अपलोड नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए मैंने मेरे पिछले वीडियो म्यूचुअल ट्रांसफर कैसे अप्लाई करते हैं ये वाला वीडियो, इसमें मैंने आपको बताया था कि जो भी आपका म्यूचुअल पार्टनर है आप उसकी डिटेल में कुछ भी परिवर्तन नहीं कर सकते हो, आप अपने से उसकी एंट्री में कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते हो। अगर आपके पार्टनर का Photo और सिग्नेचर नहीं दिख रहा है तो आप अपने जो म्यूचुअल पार्टनर है उससे कहिए कि भाई आप अपने डीलिंग क्लर्क से जाके मिलिए या खुद भी ESS के थ्रू अपना Photo और signature HRMS में पहले अपलोड करवाइए। HRMS के एम्प्लॉय मास्टर में अपना Photo और signature upload करवाइए और वो Photo और signature जब अपलोड हो जाएगा उसके बाद वो वेरीफाई और एक्सेप्ट हो जाएगा तो उसका लेटेस्ट Photo और signature HRMS के डेटाबेस में अपडेट हो जाएगा और उसके बाद ही आप HRMS में म्यूचुअल ट्रांसफर का आवेदन सबमिट करो तो आपको आपके म्यूचुअल पार्टनर का Photo और signature दिखने लग जाएगा। तो इसके लिए जो भी आपका म्यूचुअल पार्टनर है उसको या तो अपने डीलिंग क्लर्क से जाके मिलना होगा या फिर खुद जो ESS के थ्रू चेंज रिक्वेस्ट हम भेजते हैं जहाँ पे वो अपना पर्सनल डाटा में जाके सिग्नेचर और वो चेंज कर सकता है, वहां पर जाके वो अपना Photo अपलोड कर दे, signature upload कर दे और उस चीज को वो एक्सेप्ट करवा दे, उसके बाद उसका Photo और signature आपको दिखने लग जाएगा। I hope guys अब आपका ये डाउट तो क्लियर हो गया होगा कि जो आपका म्यूचुअल पार्टनर है उसकी Photo और signature HRMS में किस तरीके से म्यूचुअल ट्रांसफर आवेदन करते समय आपको दिखेंगी। अब बात आती है कि अगर आपके पार्टनर की डिटेल में कुछ गड़बड़ी है, यानी कि कुछ डिटेल गलत आ रही है या आउटडेटेड आ रही है, तो उसके लिए भी उसको उसके डीलिंग क्लर्क से जाके मिलना होगा और वहां से उसके डाटा में चेंजेस करवाने होंगे। यानी कि जो भी आपका म्यूचुअल पार्टनर है उसके डाटा में अगर कुछ भी गड़बड़ी है तो भाई उसके डाटा में जो भी करेक्शन होगा वो उसका डीलिंग क्लर्क या उसकी रेलवे यूनिट से ही होगा। आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते, उसमें आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। जो भी चेंजेस होगा उसकी रेलवे से होगा, उसकी यूनिट से होगा, उसका DC करेगा या वो खुद करेगा, जो भी है वही कर सकता है, आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते। और साथ ही में एक कमेंट ये भी आ रहा है कि सर जब हम फॉर्म सबमिट करते हैं तो वहां पे एरर मैसेज आता है, सबमिट नहीं हो रहा है। तो गाइस ऐसा क्यों आ रहा है कि आप जब फॉर्म भर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप कुछ ना कुछ मिस्टेक कर रहे हैं, कहीं ना कहीं या तो आप कुछ गलत एंट्री कर रहे हैं या आप सही से Photo signature upload नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या आपके पार्टनर की कुछ डिटेल गलत है या उसका Photo signature upload नहीं है।
तो एक बार आप जब फॉर्म भरो तो पूरा ध्यान से देखिए कि जो भी आपने फॉर्म भरा है उसमें सारी एंट्रीज एकदम करेक्ट है, जो भी रिक्वायर्ड फील्ड है वो सारे भरे हुए हैं, Photo सिग्नेचर एकदम लेटेस्ट अपडेटेड है, अपलोडेड है, तब जाके आपके फॉर्म में सबमिट करोगे तो कोई भी एरर नहीं आएगी। और सुपरवाइजर नेम में आपको सुपरवाइजर का नाम से सेलेक्ट करना है, ना कि HRMS ID से, ठीक है। कई लोग क्या उसमें HRMS ID डाल देते हैं तो उससे वहां पे वो सेलेक्ट नहीं होता है सुपरवाइजर। सुपरवाइजर को आप नाम से डाल के और फाइंड करना होगा, फिर उसको सेलेक्ट करना होगा, तब जाके आप सबमिट करोगे तो आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। फिर भी अगर किसी के में कुछ एरर आ रही है तो जाहिर सी बात है उसके डाटा में कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। आपको ये इन्फॉर्मेशन सही लगी हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, इससे आपका कुछ सॉल्यूशन हुआ हो तो मुझे जरूर बताएं, और आपको HRMS में कहाँ प्रॉब्लम आ रही है उसके लिए मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।